Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. अनुवांशिकता और जैव विकास की बात हम यहाँ कर रहे हैं। मनुष्य की प्रत्येक कोशिका में तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। इन तेईस जोड़ियों में से बाईस जोड़े ऑटोसोम कहलाते हैं और एक जोड़ा लिंग गुणसूत्र होता है, यानी सेक्स क्रोमोसोम होता है, जो व्यक्ति के लिए लिंग का निर्धारण करता है। पुरुषों में लिंग गुणसूत्र के जोड़ों को छोड़कर मानवीय गुणसूत्रों के सभी जोड़े पूर्ण हैं। इन लिंग गुणसूत्रों के लिए महिलाएं समय युग्मजी होती हैं क्योंकि उनमें दोनों समान होते हैं, अर्थात एक्स एक्स, और जो मेल्स होते हैं वो विषम युग्मजी होते हैं क्योंकि उसमें सेक्स क्रोमोसोम एक्स वाई होता है, उसका गुणसूत्र एक्स वाई होता है। नर दो प्रकार के गैमेट या युग्मक उत्पन्न कर सकते हैं, एक्स और वाई, जबकि माता हमेशा एक्स ही प्रस्तुत करती है, जिसके कारण ऐसा कहा जाता है कि एक बच्चे का लिंग केवल पिता द्वारा ही डिसाइड किया जाता है। कुछ रोचक तथ्य, कुछ सरीसृपों में रेप्टाइल्स में तापमान पर निर्भर करता है कि मेल होगा या नर होगा या फीमेल। कुछ जानवर जैसे घोंघे लिंग बदल सकते हैं, जिससे पता चलता है कि आनुवंशिक रूप से सेक्स डिसाइड नहीं होता। पक्षियों में मादा विषमयुजी होती है, मतलब हमारे से बिल्कुल उल्टा विपरीत, और नर समयुजी होते हैं। कुछ कोटों कीटों के नर में जोड़े के बजाय केवल एक ही सूत्र होता है जो लिंग को निर्धारण करता है। हमारे समाज में एक महिला को लड़के जन्म देने के लिए उत्तरदायी ठहराया जा रहा है, क्या आप इस कथन से सहमत हैं? नहीं। तो आप लिखेंगे नहीं, मैं इस कथन से सहमत नहीं हूं, क्योंकि इसके बाद आप ये तो लिखेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक। दूसरा सवाल है क्रॉस करके बताएं सेक्स डिटर्मिनेशन के बारे में, तो उसमें आप ये आंसर लिख सकते हैं पूरा, मानव में लिंग निर्धारण। एमनियोसेंटेसिस जन्म से पहले बच्चे के लिंग का निर्धारण करने की तकनीक है। तकनीक हमारे देश में प्रतिबंधित है। यह तकनीक हमारे देश में प्रतिबंधित है क्योंकि इससे मादा हत्या को बढ़ावा मिल रहा था या बढ़ावा मिलता है, राइट। लिंग हमेशा आनुवंशिक रूप से निर्धारित नहीं होता। इसके पक्ष में अगर आपको ऑप्शन देना हो तो आप ये देंगे, और इसको फुलफिल करना है तो ये हो गया पूरा, नर होगा तो एक्स वाई, मादा होगा तो X X, right. So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel, keep supporting us.